शांति मंत्र, जीवन में कोई बाधा हो, मन में कोई बाधा हो, सब कुछ दूर हो जाए और हमारा घर हमेशा सब कुछ उसमें हमको प्राप्ति हो। अगर सब कुछ प्राप्त है तो ही मन शांति से साधना में लगेगा। ये जो मंत्र है सर्वाबाधा विनिर्मुक्त धनधान्य सुतान्विता, ये बाबा भूतनाथ जी ने मेरे मम्मी को और मेरे पिताजी को दिया था, क्योंकि एक एक समय था बहुत ज़्यादा, मतलब इतने अच्छे नहीं थे, वेल टू डू नहीं थे, तो बहुत तकलीफ थी। पिताजी आए थे बॉम्बे, तो गांव गांव में फैक्ट्री लगाए थे, एक जगह थी सरकोनी <laughs> जौनपुर के पास, तो वहाँ पर फैक्ट्री लगाए थे पिताजी, और फैक्ट्री चली नहीं। और फिर वहाँ से उठ करके अभी पैसे तो कमाने, उठ करके बॉम्बे आ गए। बॉम्बे में भी बहुत तकलीफ, बहुत तकलीफ, बहुत तकलीफ। तब पिताजी जाते थे लखनऊ बाबा जी को मिलने, तो बाबा जी बाबा जी ने ये मंत्र दिया था, मम्मी को भी दिया था, सर्वाबाधा विनिर्मुक्तो धनधान्य सुतान्विता मनुष्य मत प्रसादेन भविष्यति न संशया। तो ये मंत्र जपने को कहा। बाबा भूतनाथ जी दुर्गा सप्तशती के बहुत सारे मंत्रों को देते रहते थे, लेकिन हमारे घर के लिए हम लोग सबने, हम मुझे याद है हम छोटे छोटे थे, ये तो ये मंत्र तो मुझे अच्छी तरह याद है, मैं शायद थर्ड ग्रेड या थर्ड ग्रेड में होंगी कि पिताजी आ गए थे बॉम्बे, और मैं पिताजी अकेले आए थे, मम्मी को गांव में छोड़ करके पिताजी अकेले आए थे, और मम्मी अपने पेरेंट्स के यहाँ पर गांव में थी। और फिर आकर के बाबा बाबा जी को मिले थे, बाबा जी ने तब दिया था ये मंत्र। तो मैं बहुत पहले की बात बता रही हूँ, एटीज़ की बात बता रही हूँ आप लोगों को, ओल्ड, वेरी ओल्ड, ठीक है ना। तो मम्मी अपने यहाँ करती थी गाँव में, पिताजी बॉम्बे में करते थे। फिर हम थोड़े बड़े हो गए, सेकेंड या थर्ड ग्रेड में होंगी, तभी ये मंत्र दिया गया था। तो मुझे याद है कि हम वो चौल का एक छोटा सा रूम होता था ऐसे, और दीवार के ऊपर फल्ली होती थी, फल्ली के ऊपर सब देवताओं की फोटो लगी थी, और हम लोग सब बैठते थे, गद्दा रात को बिछाते थे, एक ही कमरा था तो गद्दे बिछाते थे, गद्दे के ऊपर सब बैठ करके पूरा परिवार ओम सर्वाबाधा विनिर्मुक्त धनधान्य सुतान्विता मनुष्यो मत प्रसादेन भविष्यति न संशय, सर्वाबाधा विनिर्मुक्त धनधान्य सुतान्विता मनुष्यो मत प्रसादेन भविष्यति न संशय, ये करते थे। वो उसकी कृपा है कि आज पूरा घर, मेरे सारे भाई बहन सब भगवान की कृपा से बहुत अच्छे अच्छे घर दिए भगवान ने, अच्छे अच्छे देश विदेशों में घर दिया, सुख समृद्धि दी। तो ये मंत्र, इसका जो प्रैक्टिकल एप्लीकेशन हमने देखा अपने जीवन में, ये मैं आप लोगों को बता रही हूँ। चलिए, सर्वबाधा विनिर्मुक्तो धनधान्य सुतान्विता मनुष्यो मत प्रसादेन भविष्यति न संशय।